स्वागत है आपका Ratika Rasoi में। आज हम बनाएंगे अमरूद की सब्ज़ी। अमरूद की सब्ज़ी खाने में बहुत टेस्टी होती है। तो चलिए शुरू करते हैं अमरूद की सब्ज़ी बनाना। अमरूद की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ तीन अमरूद लिए हैं, जिनको हमने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है और अब इनको हम कट करेंगे। अमरूद की सब्ज़ी सब सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है और खाने में भी टेस्टी होती है। अब देखिए, हम अमरूद को इस तरह से काट कर इसके बीच में जो बीज होते हैं उसको हम अलग कर देंगे, क्योंकि अमरूद के बीज बहुत हार्ड होते हैं और फिर मुंह में आते हैं तो ये बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। और अब हम इसी तरीके से सभी बीज को निकाल कर अलग कर देंगे और इसके छोटे-छोटे पीस करेंगे। अब देखिए, हमने सभी अमरूद को इस तरह से काट कर छोटे पीस कर लिए और अब चलते हैं गैस की तरफ। एक कढ़ाई में हमने दो टेबलस्पून तेल गरम करने के लिए डाल दिया था और अब इसमें हम एक टेबलस्पून घी डालेंगे और इसमें हम जीरा डालकर इसमें कटा हुआ प्याज, कुटी हुई हरी मिर्च, लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर प्याज को गोल ब्राउन होने तक इसको फ्राई करेंगे। अब प्याज ब्राउन हो गया तो इसमें बारीक कटे हुए हम टमाटर डालेंगे और टमाटर को भी गलने तक इसको कुक करेंगे। देखिए, टमाटर अच्छे से गल चुके हैं और अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। इसमें हम डालेंगे Dhaniya Powder, Haldi पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और कश्मीरी मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च से सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आता है। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए मसालों को अच्छी तरह से पकाएंगे। पाँच मिनट तक मसालों को हम इसी तरह से अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें हम Pavbhaji Masala डालेंगे और सफ़ेद तिल डालकर इसको मिक्स करेंगे। और अब इसमें हम ग्रेट किया हुआ नारियल डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। और इसमें हम इस स्टेज पे हम इसमें डेढ़ गिलास पानी डालकर कटे हुए अमरूद डाल देंगे, जिसका वीडियो हम आपको दिखा नहीं पा रहे हैं।
और अब हम इसको ढककर चार से पाँच मिनट तक कुक होने देंगे। अब देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं तो अब हम सब्जी को एक चेक करेंगे। अमरूद अच्छे से गल चुके हैं और इसमें हम अब कटा हुआ Hara Dhaniya डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। और अब गैस की फ्लेम को हमें बंद कर देना है। इसमें अब नींबू का रस डालकर इसे भी एक बार मिक्स करके इसको अब एक बाउल में निकाल लेंगे। तैयार है अमरूद की चटपटी टेस्टी सब्जी। हमारी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें।